डॉक्टर मनोज, आप कुछ बताएंगे इनकी स्थिति के बारे में? सर जब आए थे यहाँ पे।
कंडीशन ये थी कि ये 15 यूनिट और 14 यूनिट ये इंसुलिन पे थे और अब इनका आरबीएस मैं मेज़र कर रहा हूँ तो उस पर एकदम नॉर्मल मुझे आरबीएस इनका मिल रहा है। हम लोग इनका इनको थाल प्रोवाइड करवाते हैं, पेशेंट भी अच्छा रिस्पॉन्स कर रहा है।
नमस्कार, नेशनल खबर में आपका बहुत स्वागत है और मैं प्रज्ञा झा। आज नेशनल खबर की पूरी टीम जो है, जैसे आप देख रहे हैं ये बैकग्राउंड आपने बहुत बार देखा होगा हमारे चैनल पर, हम HIIMS MEERUT में मौजूद हैं और आज का जो ये ख़ास प्रोग्राम होगा वो आईपीडी पेशेंट्स के लिए है, यानी कि यहाँ पर आकर जो पेशेंट्स एडमिट है और इलाज ले रहे हैं अपने किसी भी प्रॉब्लम को लेकर, उन सभी से हम बात करने वाले हैं और साथ ही ये भी जानकारी लेंगे कि यहाँ से इलाज कराने के बाद, यानी कि जो उनकी अमूमन पैथी होती है, दूसरी पैथियों में जब वो भागते हैं, दवाइयाँ लेते हैं, वहाँ पर इलाज कराने के बाद और यहाँ पर इलाज कराने से क्या अंतर है, क्या जो वो पहले मेडिसिन्स ले रहे थे उनसे उन्हें फ़ायदा मिल रहा था या अभी जो उनका इलाज चल रहा है उससे फ़ायदा मिल रहा है, ये सारी चीज़ों के बारे में जो है हम बताएंगे। और साथ ही आपको ये भी बता दूं कि ये जो आईपीडी पेशेंट्स हैं ये आचार्य मनीष के जो प्रोटोकॉल्स हैं, जो भी वो बताते हैं कि जिस तरीके से इलाज किया जाता है HIIMS में, वो सारे प्रोटोकॉल्स इन पेशेंट्स के साथ फॉलो किए जाते हैं। और चलिए इसी के साथ हम अंदर चलते हैं और तमाम जो यहाँ पर पेशेंट्स होंगे उन सभी से बात करते हैं एक एक करके और आपको उन सभी की बातें सुनवाते हैं।
Kidney fail, liver fail, cancer या हार्ट की प्रॉब्लम, ये वो बड़ी बड़ी बीमारियां हैं जिसमें इंसान का लाखों रुपए खर्च हो जाता है और कुछ भी हाथ नहीं लगता। तो आयुर्वेद को अपनाओ, बीमारी की जड़ पर काम करो।
Eight seven two five eight eight seven two five eight.
चलिए हम आपको एक और पेशेंट से मिलवाते हैं जो मध्य प्रदेश से यहाँ पर मौजूद हैं, रमनेश जी। सर आपका बहुत स्वागत है सबसे पहले।
धन्यवाद मैडम।
और हमारे साथ डॉक्टर भी मौजूद होंगे, डॉक्टर मनोज वर्मा।
डॉक्टर मनोज वर्मा।
अच्छा, तो सर आपको क्या इशू था, इसके बारे में कुछ बताएंगे आप?
हम एक्चुअली Kidney के पेशेंट थे, Kidney से रिलेटेड यहाँ आए थे।
हम्म हम्म
मेरा क्रिएटिनिन सेवन पॉइंट फोर था, तो उसी को लेके यहाँ एडमिट हुए।
अच्छा,
शुगर बढ़ा हुआ था, मैं इंसुलिन पर चल रहा था।
हम्म अच्छा,
यहाँ आने के बाद इंसुलिन मेरा छूट गया और इंसुलिन अभी नहीं ले रहा हूँ और मेरा शुगर डेढ़ सौ से एक सौ बीस के आसपास रह रहा है खाली पेट।
आपको शुगर भी है और Kidney की का इशू भी था?
जी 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 मैम।
अच्छा, क्रिएटिनिन क्या था आपका?
क्रिएटिनिन सेवन पॉइंट फोर था।
और डायलिसिस के लिए बोला गया था फिर?
डायलिसिस के लिए बोला गया था, Kidney ट्रांसप्लांट के लिए भी बोला गया था, लेकिन Kidney ट्रांसप्लांट हुआ नहीं।
अच्छा, हम्म
यहाँ आ गए तब तक, अभी तक तो ठीक है।
ठीक है। और डायबिटीज़ और Kidney है कितने सालों से आपको?
वो 2011 से है।
2011 से दोनों है।
हम्म, Kidney दो हज़ार बाईस से है।
बाईस से, मतलब डायबिटीज़ की वजह से Kidney का इशू हुआ है। अच्छा अच्छा।
डायबिटीज़।
डॉक्टर मनोज, आप कुछ बताएंगे इनकी स्थिति के बारे में? सर जब आए थे यहाँ पे तो।
सर जो हमारे यहाँ फर्स्ट डे आए हैं तो इनकी कंडीशन ये थी कि ये फिफ्टीन यूनिट और फोर्टीन यूनिट ये इंसुलिन पे थे, इनका ये चल रहा था।
अच्छा।
बट अभी क्या है कि इनका हम लोग फर्स्ट डे से इनका इंसुलिन स्टॉप किए हैं और अभी इनका आरबीएस मैं मेज़र कर रहा हूँ तो उस पर एकदम नॉर्मल मुझे आरबीएस इनका मिल रहा है।
अच्छा। हम्म।
अभी हाइपरटेंसिव भी थे तो अभी इनकी बीपी मॉर्निंग में भी 120 80 एकदम एग्जैक्ट बीपी आई है, जो कि एकदम ये होता है ना कि एक हेल्दी पर्सन का जो बीपी होता है, ऐसी बीपी इनको मिली है बिल्कुल।
ठीक है। हम्म।
तो अभी जो हम लोग अपना नेचुरल डाइट और ये सब प्लान करते हैं, इनका योगा सेशन है अपना, जो हम लोग इनका इनको थाल प्रोवाइड करवाते हैं, ये सब बेस्ट है इन हमारे पेशेंट के लिए।
हम्म। हम्म।
बहुत अच्छा हम लोग अपना रिस्पॉन्स अभी दे रहे हैं, पेशेंट भी अच्छा रिस्पॉन्स कर रहा है।
अच्छा।
जी जी।
ठीक है। इनकी Kidney क्रेटिनिन क्या है ये?
अभी क्रिएटिनिन का जो इनका स्टार्टिंग का था, अभी हमने रिपोर्ट आज करवाई है, वो आता है फिर देखते हैं कि क्या अभी न्यू रिपोर्ट आ रही है।
ठीक है।
बट ये है कि बेस्ट आएगा, इनपुट आउटपुट हम लोग देख रहे हैं इनका प्रॉपर बहुत अच्छा सब कुछ चल रहा है।
हम्म हम्म।
जी जी।
ठीक है। सर, आपके शरीर में आपको क्या बदलाव महसूस हो रहे हैं उसके बारे में कुछ मुझे बताइएगा।
शरीर थोड़ा सा फ्रेश लग रहा है, पहले की अपेक्षा फ्रेश लग रहा है।
फ्रेश लग रहा है। फ्रेश लग रहा है। ये दवाइयाँ ना खाने की वजह से है, एनवायरनमेंट की वजह से, किस वजह से है?
अब जो भी हो यहाँ आने से देव प्रकोप कहिए या जो भी कहिए उसके वजह से है।
अच्छा।
यहाँ तो सभी पॉजिटिव एनर्जी वाले लोग हैं तो उस हिसाब से यहाँ चल रहा है।
हम्म। अच्छा, HIIMS के बारे में आपको कहाँ से पता चला?
HIIMS के बारे में मेरे दोस्त ने पता बताया और उन्होंने बताया कि HIIMS एक बहुत अच्छी नेचुरोपैथी है जहाँ अच्छी ट्रीटमेंट होती है, एक बार वहाँ चले जाओ।
हम्म हम्म।
जब हमें ट्रांसप्लांट के बारे में बताया गया था तो उस समय बताया कि नेचुरोपैथी में जाके एक बार दिखा लीजिए, HIIMS में एक बार दिखा लीजिए तो थोड़ा सा ज़्यादा बेटर रहेगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, और आप अपने थेरेपी के बारे में कुछ बता रहे थे, उसके बारे में बताइए कि थेरेपी आपको पहले कौन सी दी जा रही थी, अब क्या दी जा रही है?
इसीलिए मैं पहले घुटनों में की थेरेपी दी जा रही थी, शिरोधारा दिया जा रहा था और एक कुल्ला करने के लिए दिया जा रहा था और उसके बाद फिर चेंज किया गया।
हम्म।
अभी पैर को पानी में डुबा के रखना पड़ता है।
अच्छा, lower leg hot water immersion हो रहा है।
आ, उसके बाद जी जी जी।
ठीक है, ठीक है।
और उसके बाद जो है नीम करेला है और उसके बाद है एक का तो नाम भूल रहा हूँ मैं।
जी। अच्छा डॉक्टर साहब, वेरिएशंस कैसे आए, मतलब पहले कुछ और और अब कुछ और?
वेरिएशन देखो, जैसे हम अपना इनको देखते हैं, पेशेंट हमारे पास आता है तो उसका इन्वायरमेंट कुछ और होता है।
हम्म।
जब हमारे पास आता है तो हम इनका इन्वायरमेंट चेंज करते हैं, इनका जो डाइट प्लान होता है उसको चेंज करते हैं, इनकी जो डेली लाइफ स्टाइल है उसको चेंज करते हैं।
ठीक है। हम्म। ठीक है।
तो बेसिकली देखा जाता है हाइपरटेंसिव पेशेंट है या डायबिटिक पेशेंट है तो फूड को लेके और इनका जो डेली बेसिस का जो रूटीन है उसको चेंज जब किया जाता है तो इसका इफ़ेक्ट पेशेंट पे हमें देखने को मिलता है।
हम्म।
और ये बेस्ट होता है कि अगर हम चीज़ें अपने लाइफ स्टाइल को एक अच्छे तरीके से लेके चलें, योगा नेचुरोपैथी के बिहेव पे आते हैं यहाँ पे तो देखते हैं कि इनको नेचुरोपैथी दी गई, सारी चीज़ें जो उस बिहेव उस वे में लेके आए हैं।
ठीक है। हम्म। हम्म।
एक जो प्रॉपर डाइट होती है वो हम प्लान करते हैं तो उसमें वेरिएशन आता है।
ठीक है।
कुछ मेडिसिन की हेल्प हम लेते हैं, लेकिन वो हर्ब्स हमारी होती हैं, ना कि कोई केमिकल यूज़ मेडिसिन हमारी होती हैं। तो ये बढ़िया रहता है कि हम अपने हर्ब्स की तरफ अगर बढ़ते हैं और हमारी डेली बेसिस की लाइफ में हर्ब्स को अगर यूज़ करते हैं और नेचुरोपैथी और योगा के बिहेव से हम अपनी बॉडी को अच्छा डिटॉक्स करते हैं तो बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है।
ठीक है। हम्म।
ये भी होता है कि देखिए जैसे आपके सामने ये पेशेंट हैं, ये पेशेंट बन के हमारे यहाँ आए, इंसुलिन ले रहे थे, लेकिन आज की आज के टाइम में इनकी इंसुलिन बंद हुई, उसका कुछ और नहीं, सीधा श्रेय आप भी सारे जानते हैं कि योगा आपने अपने यूज़ किया, योगा पर डे कर रहे हो और आप अपने देख रहे हो कि आपकी डाइट चेंज हुई है, तो इससे बहुत ज़्यादा प्रभाव आपको पड़ा, इंसुलिन आपकी बंद हुई है ना।
हम्म। जी। जी।
ये सारी चीज़ें हर व्यक्ति अगर ऐसा फॉलो करता है, डेली बेसिस पे अपनी रूटीन को अच्छा रखता है, डेली बेसिस के पे जो उसका मॉर्निंग का शेड्यूल है, नाइट का शेड्यूल है, सोना जागना, ये सब हमारे यहाँ बहुत अच्छे से कराया जाता है।
हम्म। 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 जी।
तो ये हर हर किसी के लिए तो कभी बीमार ही नहीं होगा।
ठीक है। ठीक है।
वो जैसे कहते हैं ना, आयुर्वेदा में हमारे दिनचर्या का वर्णन है, तो दिनचर्या हम यहाँ फॉलो कराते हैं।
जी। हम्म हम्म।
रात्रिचर्या, ऋतुचर्या जो होती है उसको हम फॉलो कराते हैं।
ठीक है, मतलब पूरा लाइफस्टाइल आप चेंज कराते हैं।
जी जी बिल्कुल जी
अच्छा सर, इंसुलिन बंद होने के बाद कोई साइड इफ़ेक्ट आपको दिखा है आपके शरीर में? आप सालों से ले रहे होंगे इंसुलिन और सडन बंद करा दी गई।
नहीं, पहले से जो पहले जो सुस्ती लगती थी वो सुस्ती से थोड़ा सा फुर्ती लग रहा है, फुर्ती लग रहा है।
हम्म। फुर्ती लग रहा है। ठीक है, और kidney की दवाइयाँ जो चल रही थी वो वो भी बंद हो गई?
और वो Kidney की दवाई तो चल रही है, Kidney की दवाई चल रही है।
चल रही हैं अभी? चल रही हैं, ठीक है। और यहाँ पे थेरेपी वगैरह आप बता चुके हैं, डाइट क्या दी जा रही है? अलग अलग डाइट होती है या एक ही डाइट सबको दी जाती है?
नहीं, सभी पेशेंट के लिए अलग अलग डाइट है, अलग अलग पेशेंट, हर एक कार्ड में लिखा हुआ है किसको क्या डाइट देना है, किसको नहीं देना है।
अलग अलग डाइट होती है। ठीक है। ठीक है।
जैसे हमारे लिए केला वर्जित है, नारियल पानी वर्जित है, तो ये सब हमें नहीं दिया जाता है और पेशेंट को दिया जाता है।
हम्म। ठीक है। नहीं दिया जाता है, ठीक है।
जो पेशेंट जिस लायक रहते हैं उसको उस तरह का दिया जाता है।
ठीक। हम्म। ठीक है, okay, thank you so much sir.
Okay.
Thank you Manoj ji.
welcome.
घुटने दर्द, साइनोवियल फ्लूइड की कमी, ऑस्टियोआर्थराइटिस, अगर किसी भी तरह का घुटने के रोग से परेशान है या लंबे समय से दर्दों की दवाई खा रहे हैं या डॉक्टर ने ट्रांसप्लांट बता दिया है, पंचकर्म में जानुबस्ती से बहुत सारे ऑपरेशन रुक चुके हैं, तो आयुर्वेद के पंचकर्म की सहायता लीजिए।
Eight seven two five eight eight seven two five eight.